Hello student, welcome back to my channel. मैं हूं श्रवण गोस्वामी। अगर आप क्लास टेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो और आपको कोरोनावायरस पर निबंध लिखना कठिन लग रहा हो तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग चुटकियों में कोरोनावायरस पर निबंध लिख सकते हो। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जो है निबंध आपके बोर्ड एग्जाम में इस वर्ष जरूर पूछा जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को लाइक जरूर करना, ठीक है। मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझाने वाला हूँ, जैसा मैं बताऊंगा अगर ऐसा लिखोगे तो आप लोगों को फुल में फुल मार्क जरूर मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम लोग देखेंगे प्रस्तावना। अगर आपको कोई भी निबंध, किसी पर भी निबंध लिखना आता है तो आपको सबसे पहले उसका प्रस्तावना पता होना चाहिए, ठीक है। तो उसका प्रस्तावना जैसे क्या होता है उसके बारे में आप लोग थोड़ा छोटे में लिख दो प्रस्तावना में, ठीक है। मतलब उसके बारे में आप लोग इसे लिख दो यहाँ। तो मैं आप लोगों को देखो बताता हूँ, कोरोनावायरस चीन के वुहान राज्य में समाचार की दृष्टि से फैला। माना जाता है कि ये जो कोरोनावायरस है चीन के वुहान राज्य से फैला है, ये समाचार की दृष्टि से, मतलब समाचार से ये पता चला है, ठीक है, कि चीन के वुहान राज्य, यहाँ आप लोग देख सकते हो स्टूडेंट, ये एक राज्य है जिसे वुहान का नाम दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ से ये फैला हुआ है कौन, ये जो है एक भयंकर कोरोनावायरस का जो वायरस है, ठीक है, ये बहुत ही खतरनाक होता है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो समाचार की दृष्टि फैला से फैला, ठीक है। अब यहाँ मैं आप लोगों को अच्छे से समझाता हूँ। या वुहान में जो ये राज्य है चीन में, ये वुहान में पशु मार्केट पशु मार्केट से निकलकर चीन के कई राज्यों में फैला। मतलब ये जो है स्टूडेंट कोरोनावायरस, ये वुहान के पशु मार्केट, वहाँ पशुओं का मार्केट था, जैसे आप लोग जानते ही हो, ठीक है, वहाँ पशु काटे जाते थे, ठीक है। तो उससे निकलकर चीन के कई राज्यों में फैल गया कोरोनावायरस जो है, उससे निकलकर जो चीन है, यहाँ एक देश चीन, इसके कई राज्यों में फैल गया। अब कई राज्यों में फैल गया तो आप लोग जानते हो कि इंडिया के जो ट्रैवलर हैं वो हर एक देश में टहलने के लिए जाते हैं, तो ऐसे इंडिया में भी फैला है। तो देखो यहाँ फैला और देखते ही देखते इनसे लाखों लोगों की ज़िंदगी से खेलने लगा, खेलना शुरू किया। मतलब देखते ही देखते जो कोरोनावायरस है वो लाखों लोगों की ज़िंदगी से, मतलब बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी से खेलना शुरू किया। इससे बहुत सारे लोगों की मृत्यु भी हुई, बहुत सारे मरीज हैं इसके, ठीक है। तो ये लाखों लोगों की ज़िंदगी से खेलना शुरू किया कौन, कोरोनावायरस, ठीक है। ऐसे आप लोगों को लिखना है, मैं आप लोगों को आपकी व्यवहारिक भाषा में लिखा हूं ताकि आप लोगों को तुरंत ही समझ में आ जाए। अब आपको ये तो पता ही है कि कोरोनावायरस जो है चीन के वुहान राज्य से फैला हुआ है समाचार की दृष्टि से, या वुहान पशु मार्केट से निकलकर चीन के कई राज्यों में फैला और देखते ही देखते ये लाखों लोगों की ज़िंदगी से खेलना शुरू किया। कोरोनावायरस जो है एक सौ अस्सी देशों और उनके राज्यों में अपने चपेट में ले लिया। कोरोनावायरस जो है एक सौ अस्सी देश और जो देश के राज्य हैं उनको अपने चपेट में ले लिया। अगर इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसा मैंने ये हैंड राइटिंग है ऐसे ही आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगा, डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ चपेट में ले लिया और सात जनवरी सन दो हज़ार बीस में चीन के world health world health ऑर्गेनाइजेशन को नए कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन के बारे में जानकारी हुई। और चेक हुआ, एक जब व्यक्ति को हुआ चीन में तो चेक हुआ तो पता चला कोरोना वायरस यानी कि कोविड नाइन्टीन है, तब इन्हें ये जानकारी हुई थी। तो इतना आप लोगों को प्रस्तावना में लिखना है, बहुत ही ईजी है, बहुत ही शॉर्ट में लिखा है ताकि आप लोगों को तुरंत समझ में आ जाए, ठीक है। तो प्रस्तावना आप लोगों को समझ में आ गया कैसे लिखना है। तो इसमें कुछ लिखना नहीं है, आप लोग देख सकते हो कोरोना वायरस जो है चीन के वुहान राज्य से समाचार की दृष्टि से फैला और यह वुहान में पशु मार्केट से निकलकर चीन के कई राज्यों में फैल गया और देखते ही देखते ये लाखों लोगों के अपने चपेट में ले लिया, लाखों लोगों की ज़िंदगी से खेलने लगा। और कोरोना वायरस ने एक सौ अस्सी देश और उनके जो राज्य हैं अपने चपेट में ले लिया। और सात जनवरी सन दो हज़ार बीस को चीन ने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को नए कोरोना वायरस यानी कि कोविड नाइन्टीन के बारे में जानकारी दी। अब देखो कोरोना वायरस कैसे फैलता है। अब जैसे वायरस है, वायरस का हम लोग प्रस्तावना देखिए, अब ये देखेंगे ये जो वायरस है ये कैसे फैलता है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में कैसे फैलता है, अगर एक आदमी को हो जाए तो दूसरे आदमी को कैसे हो जाता है कोरोना वायरस, ठीक है। तो देखो कोरोना वायरस संक्रमित जो संक्रमित सॉरी संक्रमित मरीज हैं, जैसे कोरोना वायरस किसी व्यक्ति को हो जाता है तो कोरोना वायरस का मरीज हो जाता है। तो जो कोरोना वायरस संक्रमित मरीज के छींकने से, अगर जो कोरोना वायरस का मरीज है अगर वो छींक दे तो उनके आसपास लोगों तक तेजी से फैलता है। तो उसके जो आसपास आदमी होते हैं, लोग होते हैं, उनको भी कोरोना वायरस जो है तेजी से फैलने लगता है अगर वो छींक दे तो, ठीक है। तो जो कोरोना वायरस है वो तेजी से फैलने लगता है, ठीक है स्टूडेंट, ठीक है। और ये जो कोरोना वायरस है तेजी से फैलने लगता है। मरीज की थूक, जो मरीज का थूक होता है, थूक, ठीक है, थूक कर अपने मुंह, मतलब अगर थूक कर अपने मुंह, चेहरे, नाक, ठीक है, नाक, हाथ, यहाँ नाक हाथ लगाने से फैलता है। अगर जो थूक है उसे छू लें तो अपने मुंह, चेहरे या कान, नाक कहीं भी लगा दो तो फैल जाता है। यह बिना कोई लक्षण दिखाए चौदह दिनों तक एक्टिव हो सकता है। ये चौदह दिनों तक किसी भी मनुष्य में एक्टिव रह सकता है, मतलब रह सकता है चौदह दिनों तक, ना कोई लक्षण दिखे दिखाएगा कि कोरोना वायरस का लक्षण है ना कुछ, और चौदह दिनों तक रहेगा, उसके बाद लक्षण दिखाना शुरू करेगा, फिर आपको मरीज बना देगा कोरोना वायरस का, फिर उससे मृत्यु भी हो जाती है, ये तो आपको पता ही होगा। तो कोरोना वायरस कैसे फैलता है यहाँ आप लोग देख सकते हो, मैंने कुछ टिप्स लिख दिए हैं, इसको आप लोगों को ऐसे ही लिखना है जैसा मैंने लिखा है, तब बहुत ही अच्छे मार्क आएंगे, ठीक है। तो इतना लिखने के बाद अब हम लोग देखेंगे कोरोना वायरस से बचने का उपाय। देखो स्टूडेंट, कोरोना वायरस से बचने का उपाय क्या है, अपने हाथों को समय समय पर बीस सेकंड तक धोते रहें, मतलब बीस सेकंड तक अपने हाथों को समय समय पर धोते रहें, ठीक है। अगर कोई भी चीज़ छुएं तो उसको अपने तुरंत अपने हैंड को वॉश कर लो, ठीक है, और बीस सेकंड तक वॉश करो और हैंड सैनिटाइज का प्रयोग करो, और जो हैंड सैनिटाइजर होता है उसका भी प्रयोग करो, ठीक है।
और अपने मुंह पर मास्क जरूर लगाओ। अगर आप कहीं भी निकल रहे हो मार्केट या कहीं भी आप टहलने जा रहे हो तो अपने जो मुंह है उसमें मास्क जरूर लगा लो, ठीक है। इससे बचने के लिए सरकार ने लॉकडाउन का भी फैसला किया। इससे बचने के लिए सरकार ने जो था कई सारे लॉकडाउन भी लेके आए, मतलब लॉकडाउन पूरा देश को मतलब क्लोज कर दिया, लॉकडाउन कर दिया, जो इस समय बहुत ही सही उपाय है, जो इस समय इससे बचने के लिए एक बहुत ही सही उपाय है, ठीक है। तो ये था कोरोनावायरस से बचने का उपाय। उपाय सबसे अच्छा है कि आप अपने हैंड को समय समय पर धोते रहें, कम से कम बीस सेकंड तक अपने हैंड को धोएं और सैनिटाइजर का प्रयोग करो, ठीक है। समय समय पर सैनिटाइज अपने हैंड को किया करो, ठीक है। एंड और अपने मुंह पर मास्क जरूर लगाओ, अपने मुंह पर जो है उस पर मास्क जरूर लगाओ। इससे बचने के लिए सरकार ने लॉकडाउन का भी फैसला किया, जो कि इस समय बहुत ही सही उपाय है, ठीक है। तो इतना कोरोनावायरस से बचने का उपाय समझ में आया। अब हम लोग देखेंगे कोरोनावायरस के लक्षण। लक्षण क्या है, अगर कोरोनावायरस हो जाए तो उसके लक्षण क्या हैं, ठीक है। आपको रेड पेन का यूज अपने बोर्ड एग्जाम में बिल्कुल भी नहीं करना है स्टूडेंट, ठीक है। देखो तेज बुखार, अगर कोरोनावायरस हो जाता है तो यहाँ लक्षण है नंबर एक तेज बुखार, तेज बुखार। नंबर दो गले में दर्द, गले में भी दर्द होता है अगर कोरोनावायरस हो जाए और तेज बुखार होगा, ठीक है। खांसी आना, खांसी भी बहुत ही तेजी से आने लगती है, रुकती नहीं है खांसी। और सांस लेने में तकलीफ, और सांस लेने में भी तकलीफ होती है, जो सांसें आती हैं जाती हैं, ठीक है, ये सांस लेने में भी तकलीफ होती है अगर कोरोनावायरस हो जाए तो तकलीफ, ठीक है। और फेफड़ा कमज़ोर होना, और जो फेफड़ा अंदर होती हैं तो वो भी बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो जाती हैं। यह शरीर के अंगों को नाकाम कर देती हैं। नाकाम मतलब अगर काम नहीं करती हैं, जो शरीर के अंग होती हैं, अगर ये कुछ दिन तक रहे कोरोनावायरस आपके शरीर में एक्टिव, तो ये आप, आपके अंग जो है शरीर के वो नाकाम कर देती हैं, जिससे मनुष्य की मृत्यु भी हो जाती है, जिससे कोरोनावायरस से मरीज की मृत्यु भी हो जाती है। तो इससे मरीज की मृत्यु भी हो जाती है, ठीक है। तो बहुत ही भयानक ये रोग है, ठीक है, बहुत ही भयानक वायरस है। तो इतना आप लोगों को समझ में आया। नंबर एक प्रस्तावना आपको हेडिंग डालना है, फिर कोरोनावायरस जो है कैसे फैलता है, फिर कोरोनावायरस से बचने का उपाय, फिर कोरोनावायरस के लक्षण। अब हम लोग आगे देखेंगे। अब हम लोग देखेंगे कोरोनावायरस से निपटने के लिए खोज। जो कोरोनावायरस है उसको निपटने के लिए मतलब जो देश है उसमें क्या खोज हुआ, ठीक है, तो ये हम लोग देखेंगे। आप लोग हेडिंग याद रखना, अगर हेडिंग याद रहेगा तो वहाँ लिखने में कोई दिक्कत नहीं होगा, आप लोग सब कुछ लिख दोगे हिंदी में, ठीक है, कुछ दिक्कत नहीं होगा। हेडिंग आप लोग पहले लिख लो अच्छे से, फिर उसे कई बार पढ़ो, तब अच्छे से याद हो जाएगा सब कुछ। तो कोरोनावायरस से निपटने के लिए खोज, देखो पूरी दुनिया कोरोनावायरस के वैक्सीन की खोज में जुट गई। देखो पूरी दुनिया है कोरोनावायरस के वैक्सीन खोज रही है, लगातार प्रयत्न कर रही है, ठीक है, लेकिन सफलता हाथ नहीं लगा। लेकिन अभी तक जो है ना सफलता हाथ नहीं लगा, कोरोनावायरस का जो वैक्सीन है वो नहीं बना है, ठीक है। तो ये था कोरोनावायरस से निपटने की खोज जो देश अभी प्रयत्न कर रहा है, ठीक है।
अब लॉकडाउन की भारत में पहली पहल, यानी कि लॉकडाउन का पहल था, आप लोगों को पता होगा कई दिनों तक लॉकडाउन भी था, ठीक है। तो इसका हम लोग कुछ इसके बारे में देखते हैं। इक्कीस मार्च को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, ठीक है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत सरकार समस्त, जो भारत सरकार है समस्त जनता के साथ भारत में लॉकडाउन कर दिया। चौदह मार्च को भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने मतलब भारत में जो पूरा देश में लॉकडाउन कर दिया, ठीक है। ये तो आपको पता ही होगा, ये सब पते हैं, पता है। अगर आपको हेडिंग याद होगा तो सब कुछ लिख दोगे, ठीक है। भारत में लॉकडाउन कर दिया, इसके चलते चार बार यही निर्णय किया गया। ये जो लॉकडाउन का निर्णय है ये चार बार किया गया भारत में, और इसी के चलते दुकान, दफ्तर, स्कूल, होटल सब बंद कर दिए गए, सड़क पे चलना भी बंद कर दिया गया, ठीक है। पुलिस जो थे वो चलने लगे, देखने लगे कि भीड़ भाड़ कहीं तो नहीं है, ठीक है, और भीड़ भाड़ से सभी जनता दूर रहें। और ये भी निर्णय किया गया कि भीड़ भाड़ से सभी जनता दूर रहें, एक दूसरे के ज़्यादा पास ना आए, ठीक है। और इससे प्रदूषण भी कमी हुआ। अब इससे लॉकडाउन के कारण देश में प्रदूषण भी कमी हुई, क्योंकि जब गाड़ी मोटर चलते नहीं थे तो प्रदूषण भी कम होगा, क्योंकि गाड़ी मोटर से भी प्रदूषण होता है तो प्रदूषण की भी कमी हुई। तो ये लॉकडाउन की पहल में आप लोग और भी लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ हम लोग देखेंगे उपसंहार। देखो उपसंहार में क्या है, देखा जा रहा है कि जहाँ मरीज का इलाज चल रहा है, मतलब मरीज का इलाज चल रहा है, कोरोनावायरस जो है उसके मरीज का इलाज चल रहा है, वहाँ हर चीज़ में कोरोनावायरस का प्रकोप है। और हर चीज़ में इधर देखा जा रहा है कि कोरोनावायरस फैल रहा है, कोरोनावायरस का प्रकोप है। कोरोनावायरस बहुत ही खतरनाक और हानिकारक वायरस है। जो ये वायरस है ना बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है और हानिकारक है, ये मृत्यु भी हो जाती है, इससे व्यक्ति बहुत ज़्यादा तड़प के मरते हैं, ठीक है। तो ये उपसंहार हो गया। अब आपको अगर आ जाए स्टूडेंट कोरोनावायरस पर निबंध, तो जितना मैंने बताया है अगर आप इतना लिख देते हो तो आपको फुल मार्क ज़रूर मिलेगा, ठीक है, फुल मार्क ज़रूर मिलेगा। तो स्टूडेंट ये था हमारा तो स्टूडेंट ये था हमारा कोरोनावायरस पर निबंध। स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग अभी तक इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर नहीं किए हो तो शेयर कर दीजिए, और आपको किसी और निबंध में दिक्कत हो तो कमेंट कर दीजिए, मैं निबंध जरूर बना दूंगा उस टॉपिक पर। लेकिन वीडियो को लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। अगर आप लोग इस वीडियो को एक हज़ार, केवल एक हज़ार लाइक तक, एक हज़ार लाइक तक पहुँचाते हो तो मैं आप लोगों के लिए बहुत सारे ऐसे निबंध लाने वाला हूँ। तो एक हज़ार लाइक जल्द से कर दीजिए स्टूडेंट। तो स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो स्टूडेंट फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद। पी डी एफ डाउनलोड करना हो तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है।